हेलो एवरीवन, देखिए क्लास सेवन का english ka paper है अब आपका 25 तारीख को। तो ये पेपर आपको दिखा रहा हूँ पिछले साल का। तो पैटर्न आपका कैसा आएगा, ढाई घंटे का पेपर होगा, साठ नंबर का होगा। पैसेज पहले आपकी ऐसे आएगी, ठीक है, सेम क्वेश्चंस नहीं आएंगे, सेम पैसेज नहीं आएगी, बट ये है कि मिलता जुलता आएगा, पैटर्न सेम ऐसे ही रहने वाला है, ठीक है। आप देख रहे हैं आठ मार्क्स के आपके पैसेज है, ठीक है। तो अब आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस होंगे, आपको सोल्व करने पड़ेंगे। पहले पैसेज पढ़नी पड़ेगी, उसके बाद सोल्व करने पड़ेंगे। पहले पैसेज पढ़ना, उसमें आंसर मिल जाएंगे आपको सारे के सारे, ठीक है। अब आपके लिए मैं आपके लिए और भी पेपर लेके आया हूँ, पिछले साल के पेपर है, ठीक है। सारे पेपर डाल दूँ जिससे आपकी रिवीजन हो जाएगी, आपकी प्रैक्टिस आपको पता चल जाएगी कैसी प्रैक्टिस है आपकी, ठीक है। और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी होगी, आपके मार्क्स भी अच्छे आएंगे। आप पेपर पूरा सोल्व करें, पूरी फुल वीडियो आंसर के साथ, ठीक है। Official answer key होगी तो वही मैं डाल दूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप पहले सोल्व करो, देखो आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अगर किसी ने वीडियो बनाई हुई तो वो आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। इन्हें बोल राइट अ पैराग्राफ, पैराग्राफ भी आएगा, इंपॉर्टेंट ऑफ ट्रीज पे आया है, आपको किसी और पे आ सकता है, ठीक है। तो ये राइटिंग है, सेक्शन बी में राइटिंग स्किल्स आएंगे तो आपको करना है। और, और में क्या है, my favourite animal, ये दोनों आप जरूर कर लेना, क्या पता इनमें से एक कोई आ जाए, ठीक है। तो बिल्कुल इस पेपर को हल्के में मत लेना, ठीक है। तो ये है, इसमें आपको एन एस जो भी है वो लगाने है वर्बल, ठीक है। और में भी दिया हुआ, अगर आपको ये नहीं आता इसकी जगह आप ये कर सकते हैं। और का मतलब ये होता है, ये या ये, ये नहीं आपको दोनों नहीं करने, सिर्फ इनमें से दोनों में से एक क्वेश्चन का आंसर आपको करना, ठीक है। आप सेक्शन सी में गए ग्रामर, ये आपको करनी है, तो इसके आंसर आपको देखने हैं, ठीक है। आंसर मैच करने के लिए आपको कमेंट बॉक्स देख लेना, उसमें आंसर के मैं डाल दूंगा, ठीक है। बाकी आप खुद सोल्व करो, कितने सही जा रहे हैं कितने गलत जा रहे हैं, आप चेक करो। बहुत इजी पेपर है, अगर आप पढ़ लेंगे थोड़ा बहुत, पेपर पूरा सोल्व जरूर करना, ठीक है। इसका आंसर आप बताइए मुझे। Mister Ram is honest, sound देखो कौन सी आ रही है, ए ई आई ओ, आपको पता है ना वोवल्स जो होते हैं, तो इनमें से आपको कौन सा लगता है, ए एन लगता है, बिग लगता है या दा लगता है? ये दोनों में तो है नहीं, इन दोनों में से एक आंसर है, आप जरूर कमेंट करके बताना, ठीक है। ये, ये जो सही है गलत है, ये सही न-, गलत का कुछ नहीं है, ये सिर्फ टिक मारे हुए, ठीक है। ये सही भी हो सकता है, ये भी सही हो सकता है, ठीक है। तो आप जरूर बताना कौन सा सही है। बाकी आप चेक करो फटाफट से, अगर आप ये सोल्व कर लेंगे आपके अगले पेपर में भी आपको हेल्प मिल जाएगी बहुत।
मैचिंग भी आएगी आपकी, ठीक है, मैचिंग में कर लेना एक बार। अब ये सेक्शन डी आपको पता है लिटरेचर का आता है, क्वेश्चन आंसर आते हैं, तो आप ज़रूर कर लेना।